अस्सलाम वालेकुम मेरे यूट्यूब की प्यारी सी फैमिली, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं सब बहुत अच्छे होंगे, हमेशा की तरह आप खैरियत से होंगे और मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी हूँ। तो जैसा कि आप सब ये देख रहे हैं और टाइटल से भी आपको सबको पता चल गया होगा कि किस चीज़ की तैयारी है। तो भाई का बर्थडे था, तो यस, तो भाई का बर्थडे था तो सोचा कि कुछ स्पेशल फील करवाया जाए। और ये सारी वेजिस मम्मी से मैंने कटवा के रख ली थी। इसमें कैबेज है, प्याज है, हरी प्याज है, गाजर है, अदरक लहसुन है और शिमला मिर्च है। तो ये जो भी हैं सब दो दो साइज़ में है। और इधर मैंने चिल्ली पटाटो बनाना था, तो ये इसके आलू है जो ड्राई हो गए हैं, बिल्कुल धो के सब कुछ ड्राई कर लिया है। इधर सॉसेस वगैरह सब मैंने निकाल के रख लिए थे बिकॉज़ बहुत हड़बड़ी होती है जब एक साथ सामान बनाओ। और टाइम भी मेरे पास बहुत कम था क्योंकि मैंने पाँच बजे स्टार्ट किया था सब कुछ बनाना और फिर भी दो घंटे में सब मोस्टली दो घंटे में हाँ बन चुका था। और इधर ये पास्ते बॉयल हो चुके हैं और ये चिकन है जिसको मैंने धो के रख दिया है, थोड़ा पानी वगैरह वो हो रहा है, ड्राई हो रहा है, तो अब इसको मैरिनेशन करके इसको अलग रख लेंगे। बाकी फिर इसके जो भी तैयारी है आगे करते हैं। और ये चिकन मैं मैरिनेट कर रही थी, इसकी रेसिपी मैंने पहले वाले जो बर्थडे ब्लॉग था उसमें मैंने शेयर कर दिया है। बाकी आप लोग बोलेंगे अलग से पूरी डिटेल में वीडियो चाहिए तो मैं शेयर कर दूँगी। और इधर मैं चिली पटाटो बनाने के लिए पहले आलू फ्राई करूँगी, तो इसमें मैंने ये पूरे ड्राई आलू है, ड्राई आलू में मैंने नमक डाला है, हल्का सा मिर्च डाला है और कॉर्नफ्लोर डाला है और बस इसे टोस्ट कर देंगे तीनों चीज़ों को। और ये ना बस तुरंत ही पानी छोड़ने लगता है आलू, कितना भी ड्राई कर लो बस नमक जाते ही ये पानी छोड़ने लगता है, तो इसे तुरंत ही फ्राई करना है। और इधर साइड मैंने ऑयल गरम करने के लिए रख दिया था और उसे तुरंत फ्राई कर लेते हैं बिकॉज़ इसको ज़रा सा भी इसको मैरिनेट करने के बाद अगर रखते हैं तो पानी छोड़ने लगता है और अगर आलू को ऐसे ही छोड़ देते हैं तो वो ब्लैक होने लगते हैं। तो इधर इसको फ्राई करके अलग रख लेंगे, बाकी इसकी जो ग्रेवी होगी वो मैं बाद में बनाऊँगी। अच्छा व्यूअर्स, तो आप लोगों को मेरी पूरी वीडियो देखनी है, जैसा भी हो आप लोग ज़रूर बताइएगा। और क्या कमी क्या नहीं है यार, आप लोग नहीं बताएंगे तो फिर कौन बताएगा। बाकी जो नए हैं या कोई भी देख रहे हो, अगर उन जो देख रहे हैं उन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आपका सब्सक्राइब करने से कुछ भी नहीं जा रहा है। क्योंकि बहुत से लोग बोलते हैं कि सब्सक्राइब कर लेंगे तो मुझे क्या मिलेगा, मुझे क्या फ़ायदा है। अरे यार फ़ायदा नहीं है तो नुकसान भी नहीं है, बाकी मत करो। बट किसी को डीमोटिवेट तो मत करो कि वीडियो अच्छी नहीं थी, क्या कर रही हो, घर का काम करो तो ज़्यादा सही है, ये वो। ये भी घर का ही काम है, कोई मैं बाहर जाके कुछ नहीं कर रही हूँ, घर पे थी और वैसे भी मेरी पढ़ाई वगैरह सब कंप्लीट हो गई थी, मुझे ऐसा कुछ करना नहीं था। और मैं एक साल से मैं यूट्यूब का सोच रही थी, एक साल से मैंने तब कर लिया होता तो शायद मेरा आज कुछ हो चुका होता।
खैर कोई नहीं, बट प्लीज़ निगेटिविटी मत दिया करो किसी को। मैं हूँ या आप कोई भी हो, मतलब पॉजिटिव सोच नहीं रख सकते हो तो किसी के लिए निगेटिविटी भी मत फैलाओ। बाकी उनका तो मैं बहुत ज़्यादा मतलब शुक्रिया करूँगी जो मेरी वीडियो देखते भी हैं, लाइक भी करते हैं और प्यारा सा कमेंट भी करके जाते हैं, उनके लिए तो बस दिल से यार शुक्रिया है। अच्छा, बहुत देर मैंने पका लिया है। अब इसके बाद मेरी रेसिपी की तरफ आ जाते हैं। तो ये मैं बनाने लगी थी पास्ता। पास्ता में मैंने एक फायर एक पैन में मैंने ऑयल डाला है, उसमें बारीक अदरक लहसुन डाले हुए हैं। फिर मैंने क्यूब से कटे हुए मैंने प्याज डाले हैं। बस इसे गोल्डन नहीं करना है, बस इसे थोड़ा थोड़ा रोस्ट कर लेना है। और फिर मैंने हरी मिर्च डाली है और इसके बाद शिमला मिर्च डाले हैं। और सब्जियों को ना पकाना बिल्कुल भी नहीं है। ज़्यादातर मैंने देखा है चाइनीज़ जो फूड होते हैं उसमें सब्जियां जो होती हैं वो बिल्कुल भी नहीं पकती हैं, बस वो थोड़े थोड़े फ्राई हो रहे होते हैं। और ये मैंने हरी प्याज थोड़ी सी डाल दी है। और आपके पास जो भी वेजीज़ हो वो आप डालें, ज़रूरी नहीं कि एग्जैक्ट यही चीज़ ही पड़नी है, because बहुत से लोग होते हैं ना, कभी-कभी मैं भी वो हो जाती हूँ कि यार ये सामान में ये नहीं है तो यार ये कैसे बनाऊँ, हो जाता है। ज़रूरी नहीं है कि पूरी वेजीज़ जो डाली है बैक टू बैक वही हो, ऐसा नहीं है। और फिर मैंने थोड़े से गाजर भी डाल दिया था और कैबेज भी थोड़ी सी डाल दी थी। और फिर उसके बाद सॉसेस ऐड कर लेते हैं। सॉसेस में रेड चिली सॉस था और नहीं है तो आप केचप भी डाल लें। फिर इसके बाद ग्रीन चिली सॉस मैंने डाली और थोड़ा सा मैंने शक्कर डाली थी। फिर थोड़ा सा विनेगर डाल लें और विनेगर नहीं हो तो हल्का सा नींबू का रस भी डाल सकते हैं आप। फिर इसे पूरी तरीके से मिक्स कर लें और सॉस और वेजेस पूरे मिक्स कर लें। पकाना तो बिल्कुल भी नहीं है और नहीं पानी ऐड करना है इसमें। मुझे तो ऐसे ही अच्छा लग रहा था, मुझे ना ग्रेवी बनानी थी बट वो मैं ना जल्दी जल्दी में जो कॉर्नफ्लोर उसमें डालना था तो वो मैंने ज़्यादा डाल दिया है। खैर कोई नहीं, कभी कभी हो जाता है। तो बस इसके बाद मैंने थोड़ा सा नमक ऐड किया है, थोड़ा ही नमक ऐड करना है क्योंकि सॉस मैंने जो डाले हैं उसमें नमक बराबर रहता है। और फिर मैंने कॉर्नफ्लोर थोड़ा सा घोल के इसको डाल दिया था पानी से और ये थोड़ा थिक हो गया था। तो बाकी टेस्ट बहुत अच्छा हुआ बना था और ऐसे ही बनता है। बाकी ये थोड़ा थिक हो गया था और हमें थोड़ा सॉस ही चाहिए था, तो खैर कोई नहीं। और ऐसे भी बहुत अच्छा था टेस्ट में, आप बनाइएगा ज़रूर, देखिएगा बहुत अच्छा बनता है। फिर उसके बाद इसे मिक्स कर लें और ऊपर से थोड़ा सा हरी प्याज से इसे थोड़ा सा गार्निश कर लें। और बाकी मेरा पास्ता रेडी हो चुका है, एक डिश फाइनल हो चुकी है। अब इसके बाद बना लेते हैं चिली पटैटो। तो चिली पटैटो मैंने लिया है एक पैन में ऑयल और फिर मैंने डाले हैं बारीक अदरक लहसुन, फिर मैंने बारीक प्याज डाली है और इसे थोड़ा सा फ्राई कर लें। कलर बिल्कुल भी नहीं देना है किसी भी वेजीज़ को। तो फिर इसके बाद मैंने शिमला मिर्च डाली है और इन्हें भी फ्राई कर लें। थोड़ी सी शिमला मिर्च मैंने और डाली थी और फिर उसके बाद मैंने थोड़ा सा गाजर डाली। बस इन्हें फ्राई कर लें और उसके बाद सॉसेस डाल लें। सॉस में मैंने केचप डाला है, फिर इसके बाद सोया सॉस, थोड़ा vinegar, then red food colour, क्योंकि इससे कलर बहुत अच्छा आएगा। तो बस इसे मिक्स कर लें। और इसके बाद मैंने ग्रीन चिली ऐड की है और मैंने थोड़ा सा नमक भी डाला था। बाकी सॉसेस में तो सब नमक थे, बट फिर भी मैंने थोड़ा सा नमक डाला था क्योंकि मुझे कम लग रहा था और कलर देखिए कितना अच्छा लग रहा है। बस इसके बाद मैंने पोटैटोज़ को ऐड कर दिए। बहुत सिंपल सी रेसिपी है, बस थोड़ी सी वेजेस काटनी पड़ेगी आपको और वेजेस भी ज़्यादा नहीं पड़ी है। तो बस कभी भी आप झटपट से जल्दी से बना लें और कभी भी आपका मन हो तो घर पे बना के खा लें। बस तो ये चिली पोटैटो भी रेडी हो चुका है और इसे सर्व कर लेते हैं और प्याज और थोड़ा सा कैबेज से गार्निश कर लेते हैं। देखिए इसका फाइनल लुक कितना अच्छा लग रहा है देखने में और टेस्ट में भी बहुत अच्छा था। बनाइएगा ज़रूर आप लोग। फिर इसके बाद मैंने चिकन फ्राई कर लिए हैं। इसकी भी रेसिपी मैंने पहले ही दे चुकी हैं। अगर आपको फुल में चाहिए तो बताइएगा कमेंट में, मैं वो भी अपलोड कर दूँगी। और ब्रेड चिकन पिज़्ज़ा जो मैंने बनाया था पहले ब्लॉग में, इससे पहले वाले जो बर्थडे ब्लॉग में, तो बहुत सारा बहुत सारा क्या मेरे घर में सबने बोला था कि ये बहुत अच्छा बना था, बनाओ बनाओ बनाओ, तो वो मैं बना नहीं पा रही थी। मैंने कहा चलो आज ही बना देती हूँ और इसकी मैंने शॉर्ट में वीडियो डाल दी है। और ये है केक आ गया था और केक भी मैंने नहीं बनाया था क्योंकि ग्रॉसरी का सामान आया नहीं था तो पॉसिबल नहीं हो पाया। इधर मैंने पॉपकॉर्न भी बना बना लिए और केक मैंने बनाना भी था और मंगाना भी था, दोनों चीज़ करना था कि बट बना नहीं पाए। और ये रहा फाइनल लुक ब्रेड पिज़्ज़ा का और बहुत अच्छा लगा था, ये इसकी रेसिपी बहुत अच्छी थी। बस तो ये रहा पूरे चीज़ों का फाइनल लुक और इसी तरह मैंने सेलिब्रेट किया, हर एक चीज़ बनाई अपने हाथों से और अच्छा लगा। एक फैमिली के साथ गेट टुगेदर भी हो गया और एक पार्टी भी हो गई। और भाई लोग तो वैसे भी ये सब पार्टी वगैरह नहीं मनाते हैं, बट फिर भी एक खुशी होती है कि अपने हाथ से बनाया और उनके लिए खिलाया। आप लोग भी करें, एक ही चीज़ बनाएं, तमाम चीज़ ना बनाएं, एक ही चीज़ बनाएं और सामने वालों को कैसे भी हो खुशी होती है कि हाँ यार किसी ने मेरे लिए बनाया। तो बस कैसा लगा मेरा वीडियो, जैसा भी लगा हो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। बाय बाय, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।